टारगेटेड करके हिंदू महिलाओं को उठाना, पसंद आने के ज़बरदस्ती घर से उठाना और कार्यालय में, टी एम सी के कार्यालय में गैंगरेप करना, ये ममता दीदी का कुशासन है। मन की ममता तो मर चुकी है, न्याय दिला कर रहेंगे, चाहे ममता जी का इस्तीफा देके देने को मजबूर करके उन्हें कुर्सी से क्यों ना उतारना पड़े।
बंगाल के अंदर sandeshkhali में हुए महिला के साथ दुष्कर्म को लेकर हमारे साथ है बंगाल की प्रभारी पूजा कपिल, जिनसे बात करेंगे। क्या कहेंगे इस मामले को लेकर आप?
देखिए, अति दुर्भाग्यपूर्ण, जिसे कहते हैं कि सृष्टि में कभी ऐसा नहीं होना चाहिए कि महिला को केवल मनोरंजन और कुछ लोगों के, जिसे कहें अपने स्वार्थ के लिए जब मर्जी आए और वो भी टारगेटेड करके हिंदू महिलाओं को उठाना, पसंद आने के ज़बरदस्ती घर से उठाना और कार्यालय में, टी एम सी के कार्यालय में गैंगरेप करना, जब तक मन भरे तब तक रखना, एक दिन, दो दिन, चार दिन, और उठाकर फेंक कर आना, उनके घर के पुरुष आवाज़ उठाएं तो उनको मारना पीटना, हाथ पैर तोड़ना, जान से मारने की धमकी देना, ये आज़ाद भारत में, इस सभ्य समाज में, आज की सदी में ये केवल बंगाल में ही हो सकता है। ये ममता दीदी का कुशासन है, ये ममता दीदी का राज है। ममता दीदी को, मन की ममता तो मर चुकी है, वो राजनीति के सिंहासन में, सत्ता के में मदहोश होके, सत्ता को की ललायता में वो इतनी मदहोश हो चुकी हैं कि उनको फ़र्क नहीं पड़ रहा है कि बंगाल की नारी का दमन, उसका लगातार उस पर निर्मम अत्याचार किए जा रहे हैं और जिस तरह के काम उसका मर्दन आप कर रहे हो ना, तो ये भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता निरंतर, मेरी मातृशक्ति वहाँ लड़ रही है उस काम के लिए, उन्हें अरेस्ट किया जा रहा है। इवन मेरी प्रदेश की अध्यक्ष को घसीट कर लेके पुलिस गई, उसको चोटें आई, शरीर छिल गया, लेकिन लगातार महिला शक्ति वहाँ प्रदर्शन कर रही है भारतीय जनता पार्टी की महिला मोर्चे की, और हम उसकी न्याय की लड़ाई को मजबूती से लड़ रहे हैं, लड़ते रहेंगे। और न्याय आज आप देख रहे हैं राजस्थान में प्रदर्शन है, देश भर के कोने कोने में प्रदर्शन हो रहा है, ये लगातार होता रहेगा। हम उन बहनों ने जिन्होंने हिम्मत करी है ऐसे अनाचारी अत्याचारी राक्षस शेख शाहजहां के खिलाफ में आवाज़ खड़ी करने की, उनके साथ में खड़े हैं और जब तक न्याय नहीं मिलेगा मजबूती से लड़ रहे हैं, लड़ते रहेंगे, न्याय दिला कर रहेंगे, चाहे ममता जी का इस्तीफा देके देने को मजबूर करके उन्हें कुर्सी से क्यों ना उतारना पड़े।
आठ तारीख को महिला दिवस भी है और महिला दिवस के उपलक्ष्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां पर रैली कर रहे हैं, उसको लेकर क्या आने वाले समय में इस रैली से कोई प्रभाव पड़ेगा? इस
देखिए, निश्चित तौर पे सहयोग बस मैं उस रैली की प्रभारी हूँ, क्योंकि वो रैली को महिला मोर्चा कर रहा है और तो एक बड़ी शक्ति, नारी शक्ति खड़ी हो रही है। और जब प्रधानमंत्री किसी आवाज़ देते हैं या प्रधानमंत्री जी की तरफ से जिस तरह की सुरक्षा सम्मान आ, महिला शक्ति महसूस करती है, जब लाखों की तादाद में, दो लाख का हमारा टारगेट है, वहाँ वहाँ की रैली में दो लाख महिला मोर्चा की शक्ति एकत्रित हो रही है, बंगाल की पूरी मातृशक्ति, तो जब वो मातृशक्ति आवाज़ बनेगी तो और मोदी जी का साथ होगा, तो ये आप निश्चिंत रखिए कि न्याय भी होगा और ममता का काउंटडाउन भी चालू होगा। ये
शक्ति वंदन जैसे कार्यक्रम लगातार हो रहे हैं, महिलाओं को आगे बढ़ाने का पूरा कार्य किया जा रहा है भाजपा के द्वारा। losabha चुनाव नज़दीक है, क्या लगता है अब की बार महिलाओं को चांस दिया जाएगा?
देखिए, ये पहली बार देश के इतिहास में हुआ है कि मोदी जी ने नारी के राजनीतिक नेतृत्व को संरक्षण दिया, दोनों सदनों में बिल पास करा के दो हज़ार उनतीस के चुनाव में तो निश्चित तौर पर ही होना है। तो ये जो प्रयास था, उन्होंने सम्मान दिया, सुरक्षा दी, आर्थिक तौर पर मजबूत करने का ये जो शक्ति वंदन कार्यक्रम भी है, ये उन स्वयं सहायता समूह और जो एन जी ओ की बहन है, जिनके इस नौ साल के विगत जिस तरह से स्वयं सहायता समूह को सक्षम बनाने में केंद्र की सरकार, मोदी जी की सरकार ने पहलता दिखाई, चाहे वो लोन वाली बात हो, चाहे ड्रोन दीदी वाली बात हो, लखपति दीदी तीन करोड़ बनाने वाली बात है, मुझे अपने आप में बहुत गौरवान्वित होता है। देश की जी डी पी में बीस परसेंट योगदान इस शक्ति का है। तो आर्थिक शक्ति इतनी मजबूत करी है हमारी महिलाओं की और उसको निरंतर बढ़ा रहे हैं, राजनीतिक शक्ति मजबूत करी है, तो निश्चित तौर पर ज़्यादा से ज़्यादा उनकी, और आपने अभी कल ही सुना होगा कि आने वाला भविष्य उन्होंने समर्पित किया है कि इस देश की बहन और बेटियों के लिए रहेगा। तो मुझे विश्वास है बहुत अच्छी संख्या में उनको ना केवल टिकट देने की कोशिश, पूरे समाज में खड़े करने की कोशिश जो मोदी जी ने आधी आबादी को सम्मान देने की की है, वो जल्द ही पूर्ण होगी।
लगातार बी जे पी महिला सुरक्षा की बात करती है, मगर इसी राजस्थान के जयपुर राजधानी के अंदर विराटनगर में महिला को काट दिया जाता है, उसके साथ दुर्व्यवहार होता है, उसको मुआवजे तरीके नहीं मिल पा रहे हैं अभी तक।
नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, मैं वैसे तो कोई भी घटना हो, ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है जो हुआ, तुरंत प्रभाव से सरकार ने कार्रवाई करी, आ, उनको सस्पेंड किया गया, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी की जा रही है और पीड़िता को यथासंभव मदद दी जा रही है, मदद दी गई है। पूरी सरकार उसके साथ खड़ी है, मंत्री विधायक से लेके उनको मुआवजा देना सारा काम किया जा रहा है और ये भी सुनिश्चित किया जा रहा है कि इस तरह की घटना की पुनरावृत्ति नहीं होगी। सरकार जिस तरह से कड़े कदम उठा रही है, आप ये देखेंगे कि आगे से चाहे वो पुलिस हो, प्रशासन कोई भी हो, अगर लापरवाही महिला के मान सम्मान सुरक्षा के लिए आएगी तो उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने से राजस्थान की भजनलाल सरकार को कतई परहेज नहीं है। वो कार्रवाई होगी और वो काम होगा। ये घटना की पुनरावृत्ति राजस्थान में ना हो, इसकी भी संपूर्ण कोशिश, कोशिश नहीं, इसको शत प्रतिशत करने की भी सरकार मुस्तैदी से कार्य कर रही है।
ये थे हमारे साथ कि बंगाल की प्रभारी, जो कि महिला दिवस के प्रोग्राम में आठ तारीख को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली है, उसकी भी ये प्रभारी हैं, कप पूजा कपिल जिनका नाम है।
छह को हो रही है।
तो लगातार इनके चेहरे पे जो रौनक है, खुशी है, एक महिला के चेहरे पर जो रौनक और खुशी losabha चुनाव को देखते हुए, losabha चुनाव ही नहीं क्योंकि शक्ति वंदन जैसे क्षेत्र में महिलाएं जो काम कर रही है लगातार बी जे पी के नेतृत्व में, तो लगातार देखने को मिल रहा है। आप देखते रहें ऐसे ही रोचक तथ्य महानगर टाइम्स के साथ। मैं।